हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Techway Solution में। आज हम आपको Aadhar Card update करना सिखाएंगे बिना दस्तावेज के। जी हाँ दोस्तों, इसके द्वारा आप आसानी से अपना Aadhar Card update कर सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हम यहाँ पर कोई सा ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर डालते हैं uidai.gov.in और एंटर कर देते हैं। यहाँ पर हमारा प्रथम वेबसाइट ही हमको ओपन करना है। हम इस पर ओके करते हैं। इसके बाद आप अपने हिसाब से यहाँ पर लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पर इंग्लिश चूज़ करते हैं। यह हमारी uidai की जो वेबसाइट है उसका होम पेज है। Aadhar Card में एड्रेस परिवर्तन करना, जैसे किसी की शादी हुई है और उसमें अपने पति का नाम चेंज करवाना है, पिता की जगह पति का करवाना है, या किसी पेरेंट्स को अपने बच्चे के Aadhar Card में कुछ परिवर्तन करना है एड्रेस के एड्रेस में, तो आप आसानी से परिवर्तन कर सकते हैं। उसके लिए कोई दस्तावेज की ज़रूरत नहीं है। तो चलते हैं, हम आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप कि किस टाइप से आपको एड्रेस परिवर्तन करना है, वो आपको हम सिखाते हैं। हम यहाँ पर ओपन करते हैं my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in और हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पर न्यू टैब में एक और पोर्टल ओपन होता है। इसको माई आधार पोर्टल बोलते हैं, इसको माई आधार पोर्टल भी बोलते हैं। इसमें जो भी आधार की सर्विसेज हैं वो सभी यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। इस सर्विस इन सर्विसों को यूज़ करने के लिए आपको Aadhar Card से मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ होना चाहिए। हम यहाँ से जो मोबाइल नंबर है उसके द्वारा आधार नंबर डालते हैं और मोबाइल नंबर पर ओटीपी आता है, उसके द्वारा हम लॉगिन करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आधार नंबर इनपुट करते हैं और कैप्चर कोड डालकर लॉगिन करते हैं। यह हमारे माई पोर्टल का होम पेज है। यहाँ पर जैसे download Aadhaar, order PVC, online update, lock biometric, general virtual ID, Aadhaar payment history, offline KYC और डॉक्यूमेंट अपडेट और my head of family Aadhaar update request के कुछ फंक्शन हैं। यहाँ पर आप अपने हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे आधार ऑनलाइन सर्विस है, अभी हमारा इसका काम है, हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं हम, यहाँ पर दो फंक्शन ओपन होते हैं। पहला है अपडेट आधार ऑनलाइन, जिसके अंतर्गत आप नाम, जन्म तारीख, जेंडर और एड्रेस और लैंग्वेज में परिवर्तन कर सकते हैं।
हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, हम आई बटन पे और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे, आप वहां जाकर वीडियो को आसानी से देख सकते हैं। इसके अलावा हमारा दूसरा ऑप्शन है head of family based Aadhaar update. आज हमारा पूरा वीडियो इसी पर आधारित है। इसके द्वारा हम बिना दस्तावेज के आधार अपडेट कर सकते हैं। जैसे ज़्यादातर केस में मैरिड केस में अपने हस्बैंड के आधार पर आपको एड्रेस अपडेट करवाना होता है, या फिर जो पेरेंट्स होते हैं उनके जो बच्चे होते हैं उनके नाम या पापा पापा के नाम में स्पेलिंग में कुछ डिफरेंस रहता है, वह आप हेड ऑफ फैमिली बेस के माध्यम से अपडेट कर सकते हैं। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं कुछ नोटिफिकेशन है, हम आपको उसके बारे में बता देते हैं। जैसे पहला ऑप्शन है हमारा यहाँ पर, यहाँ पर लिखा गया है कि please enter the Aadhaar number of your head of family to fetch the address from Aadhaar database. Only resident who have attained of attained the age of 18 and older can be considered as a head of family. यानी जो 18 साल के प्लस हो गया है वही इस फंक्शन के लिए पात्र है जिसका हम यूज़ कर रहे हैं। अब बाकी ऐसा कुछ डिफरेंस नहीं है, आप छोटे बच्चों का भी पेरेंट्स के आधार के आधार पर आप परिवर्तन कर सकते हैं। इसके बाद है हमारा दूसरा option, please upload the proof of relationship document that has your name along with your head of family name clearly mention. यानी जो आप प्रूफ ऑफ रेसिडेंट का डॉक्यूमेंट अपडेट कर रहे हो उसमें हेड ऑफ फैमिली और उसमें जो रिलेशनशिप मेंबर है उसका क्लियर नाम मेंशन होना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है हमारा पेमेंट के लिए है। तीसरा ऑप्शन हमारा you have pay only fifty rupees toward online update fees. You can make the payment credit, debit और net banking. Amount will be non refundable. यानी हमारा जो अमाउंट है वो नॉन रिफंडेबल है और आपको मिनिमम आपको मात्र पचास रुपये ही पेमेंट करना है इस सेवा का लाभ लेने के लिए। इसके बाद चौथा ऑप्शन है हमारा when your head of family log on the their my Aadhaar portal, they will receive a request for Aadhaar sharing which they can accept or deny. This option to accept decline the head request of head of family shall be valid for 30 days for date of creation of the request. यानी यहाँ पर बताया गया है कि आपको हेड ऑफ फैमिली में लॉगिन कर कर वहाँ से रिक्वेस्ट अपडेट करना है और उसमें 30 दिन का समय लगता है। तो ये हमने रिक्वेस्ट यहाँ पर हमारी जो शर्तें थी वो पढ़ ली है। अब हम नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं कुछ यहाँ पर हमारा इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर ये हमारा करंट एड्रेस है। अब हम इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर हमको जिसके संबंधित आधार में अपना एड्रेस अपडेट करवाना है, जिसके आधार पर हमको एड्रेस अपडेट करना है, उसका हम यहाँ पर आधार नंबर इनपुट करते हैं। हम यहाँ पर आधार नंबर इनपुट करते हैं और यहाँ पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर लिखा है mobile number of head of family, कुछ इस टाइप से यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है। इसके बाद हम यहाँ पर रिलेशनशिप टाइप करते हैं, जैसे फादर्स है, गार्डियंस है, हस्बैंड है, मदर है, वाइफ है और अदर का ऑप्शन है। आप जो भी है उसके आधार पे आप चूज़ कर सकते हैं जिसके आधार पे हमको एड्रेस अपडेट करवाना है। हम यहाँ पर एग्जांपल के लिए हस्बैंड पर क्लिक करते हैं। इसके बाद हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं। इसके बाद यहाँ पर लिखा है select valid supporting document type. अब यहाँ पर हमको क्या दस्तावेज अटैच करना है उसका लिस्ट दे रखी है, जैसे बर्थ सर्टिफिकेट है, मेडिक्लेम कार्ड है, central state government ID card है, एंटाइटलमेंट है, मैरिज सर्टिफिकेट है, पासपोर्ट है, पेंशन कार्ड है, राशन कार्ड है और सेल्फ डिक्लेरेशन है। आप अगर कोई सब दस्तावेज नहीं हो तो आप सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भर के आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए हम आपको वीडियो के अंत में बताएंगे कि हमको किस टाइप से फॉर्म भरना है, इसलिए हम यहाँ पर इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट की एडवाइजरी है कि हमको किस टाइप का फॉर्म अपलोड करना है, हम रीड कर लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है सेल्फ डिक्लेरेशन में लिखा है कि head of family relationship resident the same address of head of family. इसके बाद है यहाँ पर कि अगर आप कुछ रॉन्ग डॉक्यूमेंट अपडेट करते हो तो यहाँ पर हमारा back end operator team reject कर देगी। उसमें निम्न चीज़ें हैं जो होना अनिवार्य है, जैसे self declaration shall be UIDAI specific format में होना चाहिए, वो हम आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा देंगे, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद है the document shall specify the address and relationship with the resident residing at the same, मतलब दोनों में नाम सेम होना चाहिए। और तीसरा है the scan image of the document must be legalable, मतलब जो इमेज डॉक्यूमेंट आप स्कैन कर रहे हो वह लीगल होना चाहिए। हम रीड कर लेते हैं और ओके कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम करते हैं view detail and upload document पर, तो ये हमारे जहाँ पर हमने फॉर्म स्कैन करके रखा है वहाँ पर रिडायरेक्ट होता है। हम इस पर क्लिक करते हैं और डॉक्यूमेंट अपडेट करते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, एक और पॉपअप ओपन होता है, उसमें लिखा है कि जो आपका हेड ऑफ फैमिली है उसमें आपका क्लियर नाम मेंशन हो। हम येस करते हैं और कंटिन्यू अपलोड पर कंटिन्यू टू अपलोड पर क्लिक करते हैं।
यहाँ पर जैसे ही हम अपलोड करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। हम इस पर क्लिक करते हैं तो और यहाँ से हम इसको रीड भी कर सकते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं हमारा पेमेंट का मोड ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमारा पेमेंट पर पेमेंट पोर्टल पर रिडायरेक्ट हो गया है। यहाँ पर इसकी टर्म्स एंड कंडीशन है, हम यहाँ पर रीड कर लेते हैं। इसके बाद हमारे पास दो ऑप्शन है, पहला रोज़र पे का है, दूसरा पे यू बीच का है। हम किसी भी पेमेंट गेटवे के माध्यम से हम पेमेंट कर सकते हैं। हम पे यू बीच पर सिलेक्ट करते हैं और मेक पेमेंट पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर पेमेंट का कुछ इस टाइप का हमको फंक्शन ओपन होता है। यहाँ पर आप डायरेक्ट क्यूआर कोड से भी पेमेंट कर सकते हैं, फ़ोन पे, गूगल पे या अमेजन पे या पेटीएम से, किसी के भी माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद आता है हमारा कार्ड का। यहाँ पर Visa, Master, RuPay and Maestro card उपलब्ध है। इसके बाद यूपीआई या क्यूआर कोड हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं। इसके बाद ऑल बैंक की जो नेट बैंकिंग है वो अवेलेबल है, यहाँ पर आप उसके माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद है फ़ोन पे वैलेट, जो है वैलेट में आप बहुत सारे हमारे पास उपलब्ध है, जैसे फ़ोन पे है, मोबीक्विक है, फ्री चार्ज है, एयरटेल मनी है, ओला मनी है, जियो मनी है या पेजैप ऐप के द्वारा भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो हम पेमेंट करते हैं। यह हमारे पुनः uidai की जो माई आधार वाले पोर्टल पर रिडायरेक्ट हो जाता है। हम इसमें स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर जो हमारी रिक्वेस्ट है नीचे डली हुई उस पर हम देखते हैं। तो यहाँ पर हमारा एक्नॉलेजमेंट स्लिप दिखाता है। हम यहाँ से इसको डाउनलोड करके रख लेते हैं। अब हमको जो जिसके द्वारा हमने हेड ऑफ फैमिली का ये स्लिप है इसकी, ये हम फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हैं इसको, जिसके द्वारा हम प्रोसेस चेक करेंगे कि हमारा आधार अपडेट हुआ है नहीं हुआ। अब हम इसको लॉग आउट कर देते हैं और हम जो दूसरा हमने हेड ऑफ फैमिली का जिसके द्वारा आवेदन करा है वहाँ से हम रिक्वेस्ट को अप्रूव करते हैं। यहाँ से हम हम यहाँ से पुनः पोर्टल पे आ जाते हैं और यहाँ से हम इसको आधार नंबर और कैप्चर कोड डालकर यहाँ पर हम लॉगिन करते हैं। यहाँ पर हम ओटीपी डालते हैं। ओटीपी डालने पर यह हमारा लॉगिन हो जाता है। अब इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है my head of family request, जो हमने आधार नंबर डाला था वहाँ पे वो रिक्वेस्ट यहाँ पर आती है। हम यहाँ पर सीरियल नंबर डालकर उसको एक्सेप्ट करते हैं। यहाँ पर जो एस आर एन नंबर है हम यहाँ पर इनपुट करते हैं।
यहाँ पर हमने इनपुट कर दिया है। अब हम यहाँ पर एक्सेप्ट बटन पर क्लिक करते हैं। जैसे एक्सेप्ट पर क्लिक करते हैं तो कुछ यहाँ पर इस टाइप का ऑप्शन आता है, हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है you have accepted the request as head of family for sharing your address. अब जो हेड ऑफ फैमिली में जो डॉक्यूमेंट है उसके द्वारा हमारा आधार अपडेट की रिक्वेस्ट डल गई है। हम एक वीक के अंदर चेक करेंगे तो हमारा Aadhar Card update हो जाएगा। अब हम आपको जो सेल्फ डिक्लेरेशन का जो फॉर्म है अब वो हम आपको भरना सिखाते हैं। हम यहाँ पर सिर्फ आपको डेमो दिखाएंगे, ये ओरिजिनल फॉर्म इसके समांतर भरना है आपको, हम किसी की जानकारी यहाँ पर शेयर नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर हम आपको दो ऑप्शन दे देते हैं डेमो में, जिसे हम यहाँ पर ए में दे देते हैं, यहाँ पर हम हस्बैंड का नाम, जिससे हस्बैंड का नाम अभिषेक है, और यहाँ पर बी में दे देते हैं हम वाइफ का नाम, जैसे वाइफ का नाम अभिलाषा है। तो हमको अभिलाषा के इसमें अभिषेक का एड्रेस करना है, तो हम यहाँ पर डालते हैं आई। आई में यहाँ पर जो हम जिसका हम सेल्फ डिक्लेरेशन दे रहे हैं, जिसके द्वारा हम जिसका एड्रेस शेयर कर रहे हैं, उसका हम यहाँ पर नाम डालेंगे। जैसे यहाँ पर डाल देते हैं हम अभिषेक। इसके बाद नेम एज आधार, जैसा आधार में नाम लिख, रेसिडेंट ऑफ, यहाँ पर जो आपका एड्रेस डाल देते हैं, जैसे यहाँ पर मेन रोड डाल देता हूँ मैं इस टाइप से। इसके बाद हम यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट है, जो स्टेट है, वो स्टेट डाल देते हैं हम। इसके बाद हम यहाँ पर पिन कोड एंटर कर देते हैं। पिन कोड एंटर करने के बाद हम यहाँ पर आधार नंबर प्रोवाइड करवा देते हैं अभिषेक के, जैसे हमने यहाँ पर आधार नंबर प्रोवाइड करवा दिए। ये हो गया हमारा जिस जिसका हमारा हेड ऑफ फैमिली का है, जिसका हम आधार जिसका हम आधार एड्रेस शेयर करना चाहते हैं, हमने उसकी जानकारी फिल कर दी है। अब हम आपको जिसके आधार में हमको एड्रेस चेंज करना है, अब हम उसकी जानकारी फिल करते हैं। यहाँ पर जैसे हमको वाइफ का नाम चेंज करना है, इसलिए हमने यहाँ पर अभिलाषा डाला। इसके जो आधार नंबर है, हम वहाँ पर यहाँ पर हम आधार नंबर इनपुट कर देते हैं। अब हम यहाँ पर जो रिलेशनशिप है वो रिलेशनशिप हम यहाँ पर दर्शा देते हैं। जैसे अभिषेक की वाइफ अभिलाषा है, इसलिए हमने यहाँ पर अभिलाषा वाइफ है, हमने वो शेयर कर दिया, वो यहाँ पर टाइप कर दिया हमने। इसके बाद हमको सेकंड नंबर ऑप्शन पे यहाँ पर फिर से हम पुनः हमको उसकी वाइफ का नाम डालना है, हम यहाँ पर अभिलाषा फिर से टाइप कर देते हैं। इसके बाद अब हम तीसरे नंबर ऑप्शन पे आ जाते हैं। यहाँ पर लिखा है they undersign undertake that above mention information incorrect, यानी मेरे द्वारा जानकारी दी गई जानकारी सत्य है, और अगर गलत या फ्रॉड हुई है तो मेरा Aadhar Card लीगल तरीके से जो आधार का एक्ट है 2016 में, उसके अंतर्गत मेरा Aadhar card और मेरी वाइफ का Aadhar Card डीएक्टिवेट और कैंसिल कर दिया जाए। हम यहाँ पर तीसरे नंबर पर भी यहाँ पर हम अभिलाषा ही डालते हैं जिस कैंडिडेट का हमको एड्रेस चेंज करना है। इसमें यहाँ पर हमको पूरी लीगल जानकारी देना है। आपको यहाँ पर कुछ भी फ्रॉड वगैरह कुछ भी नहीं करना है, नहीं तो आपका Aadhar Card कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद हम और स्क्रॉल डाउन करते हैं। इसके बाद यहाँ पर डेट डालना है, जैसे मैं आज की डेट डाल देता हूँ यहाँ पर 28 नवंबर 2022। इसके बाद यहाँ पर नाम डालना है और नाम के नीचे हमको हेड ऑफ फैमिली यानी अभिषेक की यहाँ पर हमको सिग्नेचर करना है। हम यहाँ पर अभिषेक डाल देते हैं यहाँ पर नाम। हमको फॉर्म पूरा कैपिटल में ही भरना है, नाम पूरा हमको फॉर्म पूरा कैपिटल में ही भरना है, इसलिए हमने यहाँ पर पूरा फॉर्म कैपिटल में भरा हुआ है। इसके बाद अब हम यहाँ पर एक फॉर्मेलिटी के लिए यहाँ पर हम साइन कर देते हैं। यहाँ पर इस टाइप की ये साइन हो गई है। हम आपको एक और बार फॉर्म दिखा देते हैं यहाँ पर। जैसे यहाँ पर पहला हमने ए अभिषेक डाला है और बी अभिलाषा, मतलब अभिलाषा के Aadhar Card में हम अभिषेक का एड्रेस करना है, इसलिए यहाँ पर अभिषेक का नाम यानी अभिषेक का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है। यहाँ पर, यहाँ पर नाम, यहाँ पर एड्रेस और यहाँ पर आधार नंबर है। इसके बाद किसको उस शेयर कर रहा है उसका नाम, उसका आधार नंबर और उसका रिलेशनशिप दर्शाया। इसके बाद ये जो टर्म एवं कंडीशन है उसके उस पर उसका नाम डाला गया और वहाँ पर सिग्नेचर कर कर अभिषेक को यहाँ पर एग्री करना है। ये था हमारा आज का फॉर्म। ये फॉर्म हमको पोर्टल में वहाँ पर अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद ही आपका प्रोसेस कंप्लीट होगा। तो दोस्तों, कैसा लगा आज का हमारा Aadhar Card update करने का वीडियो? यदि आपको कुछ परेशानी आ रही हो तो आप हमको कमेंट करके भी बता सकते हैं, या फिर हमने इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से भी हमको आप बता सकते हैं। हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाया गया है कि किस तरह से Aadhar Card update करते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।